बिजनाखोबर टीवी में आपका सुवागत है आज बिजनाओर में सुभा सुभा हुआ दर्दनाक सडग हाथ सा DCM ने मारी गेहू काटने वाली मशीन के पास खड़े लोगों को जोरदा टककर जिसमें दो लोगों की हुई दर्दनाक मौत और चार लोग हुए घायल जिन में दो लोगों की हालत बेहद नाजुक बताई जा रही है दरहसल आपको बता दिकी आज बिजनाओर के हलदोर थाना छेतर में बिजनाओर मौदाबाद मार्क पर उस समय चीक पुकार मच गई जब गेहु काटने जा रहे गेहु की मशीन के पास खड़े लोगों को तेज रफ्ता डीसीम ने जोरदा टकर मार दी बताया जा रहा है इस पूरे हाथसे में चार लोग घायल है और दो की मौत हो चुकी है जिनकी मौत हुई है वह दादा पोते है दादा का नाम अमर सिंग पुत्रनाथू सिंग है उम्र बावन साल बताई जा रही है और पोते का नाम विशाल बताया जा रहा है मौके पर पहाँची प्लीस ने मौत के सव को कबजे में ले बेजा पोस्माटम के लिए और घाईलों को कराया स्पताल में भड़ती बताया जा रहा है मरतक के परीजन वे घाईलों के परीजनों ने गुसे में आकर लगाया बिजनौर मुरादबाद मार्क पर जाम मौकी पर पहाची पलीस मरतक वे घाईलों के परीजनों को समझाने में जुटी सबी लोग चनल को सबस्क्राइब करें, फेस्बुक पर देख रहे हो फोलो करें और खबर को ज़्याद से ज़्यादा शेयर करें पुलिस आगे यह मौकप है, जब पुलिए आगे आप लोग जाम लगा रहे हैं क्या चाहते हैं कि अब भाई आपका मोहित इक्या माम लाया है, यह हम लोग जो हमारा बतीत चाहिए नहीं है, इस टाम किसानों का काम कर टाम चलता है, तो यह लोग घर से निगले तो चौराया पार गेला, तो में साइड में खड़े थे, किसान से बात करें जी किदर गो आना है, इतना यह गाड़ी आई गड़ी वाली इसने पित लिए प्लड़ी पलड़ गी, यह तक रहा हमारे पलड़ गया, उसमें हमारे गोग पैर कट गई, एक हस्तर बीच हरते हिफकेशत किला कृटछाया आगे क्या और यह प्लड़ी गयाई अब काट वालागे और आपका लेख अब गया च Elijah जो घर के करें में बोही होगा